हलो फ्रेंड्स मासोरां कैसे आप लोग आहे हुप अच्छी होंगे सब सब काफू करना जोयू करना है वह इत converted हो जाएगा 40 September से तो आप लोग सभी लोग फॉर्म फिल कर दीजिए टायम पर ठीक है लेकिन हमने उसमें दिसके सिब्स क्याख वह मनी किम इनटेबढन से लिए पहल में आपको बता सब्सक्राइब को निदे कॉझ के पारे खेंट को लता है मैं उसे एनटिफेकलल टास्क होताय तो उसको लिए नौटैन्स घूरम तो यूजी वनाने के लिए करते है लेकिन नॉटन्स में क्या करते हैं फूरे सट्कित को इस से करते हैं एक परेंट सोर्से इसके पैलर में रजिस्टेंस अगर आपको नॉटन्स थेहरम का बेसिक सा जानना है नहीं जानना तो इसके पहले वाला वीडियो देख लें लिंक के है जिसकी वैर्लियोट कर ध्रिया व बॉल्क्ती को वोल्क एस सब्यूकक को ओसेन intuitive बोल्टी सब्सक्राइन निकालना है और बी टर्म्न कि लोग प्रोसिजर क्या है सबसे पहले आपको क्या करना था लोज बपत यह तामने क्या करते है फोर चाना नोउर्र answer इसमें 9A का current flow हो रहा है यह 9A current flow है series में current से में यहां तक सेम रहेगा इसके बाद divide होगा तो अब आप दिखो यह वाले resistance है हमारा पहले उड़े circuit को दिखो यहां से हमारा current divide होगा इसके बाद आई हमसे कि यहां से जो भी current आ रहा है कि यहां से जो भी current आएगा वह किस पे एक तुदर फाइवों का resistance लगए यहां पे लेकिन जब resistance 0 है कोई resistance नहीं है तो दूसरी ब्रांच में current बिल्कुल नहीं जाएगा ठीक है आई की वेल्यू क्यों हो जाएगी जीरो आप current division से भी निकाल सकते हो जो आपका पूरा का पूरा current होगा वह यहीं से फ्लो हो जाएगा दूसरी ब्रांच में कोई current नहीं तो फिर नहीं जाएगा और कोई current नहीं जाएगा तो यह जो आई दी गए है 5 याके value क्या हो गए Slow सोर्स नंगे यह कि ए तो आई के वेल्यू रखोगे तो यह भी जीरो हो गया है यहीं मैंने आप लिख भी दिया आप लोगी समझ के लिए करेंट आई उकल टू जीरो तो थिरी आई क्या होगी आपका जीरो करेंट हमेशा कौन से प्रिफर करता है लो रेजिस्टेस बात यहां सोट सरकेट है कहीं करेंट पूरा आपका वहीं से पास हो जाएगा कि आप जानते भी हों में सोट सरकेट का कॉंसेप्ट है कि अब आपको देखो आई जीरो होगे तो इनके वाला भी पात सोट हो गया से आपका बोल्टेस अब डिपेंडेंट बोल्टेस सोर्स राट दिया तो आपका सोट सरकेट तो उसके पालन में जो रिजिस्टेंस लगें हां उनकी वैल्यू भी आप एक्विलेंट रिजिस्टेंस निकालोगे तो क्या जीरो आप निकाल के भी देख लो 520 पॉन 5 प्लस जीरो ठीका जीरो डिवाइड वाई सम्बन जीरो हो जाएगा इसी तरह से तो स्क्राइब का इसी से तो आपको रिप्लेश करना होता तो कि करेंट सोच यह आपको है क्या हो सीरीज में करेंट से हम होता है तो सौर्ट कि एक पूछा लिए तो हमने क्या किया कुछ नहीं हमने इसको सौट किया ठीक है नॉटल थोड़ा को यूज किया तो हमने देखा पूरा कपूरा करेंट यह से पास हो रहा क्यों कि आरा क्रेंट से पास होता है किसी और नहीं जाता है तो जब इसका सारा करेंट से पास होगे तो इसमें जो करेंट था इसके प्हार्लम और पीजितन वह जाएगी तो तो 9A, 20 ohm और short circuit current जब इतना मच्छा सीरीज में करें सेम होता है तो जो current यह फिल हो रहा हुआ है यह current होगा वह इसी की value है पता अगर नहीं की इंपोर्टेंट कुछेन है यह दो तीन कुछेन है यह important question है तो इन्हें ध्यान से देखना है क्योंकि ऐसी question exam में आते हैं और आप लोग कुछ आप से नाओ इसके लिए question ज़रूर देखा question है आपका find open circuit voltage and short circuit current with respect to A और B यह आपको question दिया है इसमें आप से पूछा कि open circuit voltage निकालो AB के across और short circuit current निकालो AB के across तो आप open आप देखो यह question है यह आप यह आपका open circuit voltage आपको अमने के बहुत बार बताया है parallel में क्यों होता है voltage से हम होता है और series में करन से हम होता है तो यहां पर अगर 10 वोल्ट का source लगा यह इसके पहले में जो भी कुछ लगा हो इसमें 10 वोल्ट होगा इसमें पूरे में 10 वोल्ट होगा तो यहां पर A और B के across भी कितना होग कुछ करना ही नहीं है तो आपने यहां पर निकाल लिए open circuit voltage कितना होगा 10 वोल्ट अब आपसे और क्या पूचा है short circuit करें short circuit का मतलब किया आपको A B को short कर लो आप देखो आप जब आपका short circuit हो गया तो आपको इसमें तो voltage की वैल्ली क्या हो जाएगी voltage आपका हो जाएगा 0 short circuit जब होता है short circuit का मतलब कहा है इसका voltage की वैल्यू जीरो अगर यहां voltage जीरो हो गया और यहां पर आपको दिया है 10 वोल्ट ठीक तो और यह लगे हुआ है parallel में ठीक है जब यह 10 वोल्ट है तो यहां पर आपने short circuit किया तो voltage 0 हो गया voltage 0 हो गया और यह 10 वोल्ट है तो क्या केसील को KBL को सैटिस्फाई कर रहा है तो अगर आप से इसमें open circuit voltage पूछे जाता है तो आप निकाल दोगे 10 वोल्ट और आप से short circuit करन पूछा जाता है तो आपको answer क्या करना हुआ अगर और में लिखा हुआ है तो आप वो लिखोगे ठीक है अगर आप नन लिखा हुआ है तो आप नन पर टिक करो गए तो इसमें आप सौर्ट सर्कुट करने के लिए क्लिए क्लिए इसी तरह से एक और कुश्चन डिसकस करते हैं जिसमें voltage source भी लगा हुआ है current source भी लगा हुआ है अब इसमें क्या होगा देखो fine open circuit voltage होगे चाओ सौर्ट सरकुट करें विदिस्पेक्ट करने के लिए अब आपने इसको थी सीधे सौर्ट सरक्ट कर लिए शीरीज में आपको बतार करेंट से मुझता है तो इसमें 3 amp अब आप पुछा ओपन सरक्य वोल्टेज़ और ओपन सरक्यट वोल्टेज है इसका मतलब क्या है क्रेंट के वैलिए जीरो यहां से आपका क्रेंट को सैटिस्फाइब कर रहा है के सिल कहता जिपता करेंट अंदर आना सी उतनी बाहर जाना चाहिए समॉप इंकमिंग अनौट करेंट उपकल टूजी रो किसी फी नोट पे इनिस मैसा नहीं ह प्रिवेस नहीं बताया फिर से देखो फिर से निकाल पा रहे हैं और किसमें सौर्ट करेंट निकाल पा रहे हैं ठीक है थोड़ा और एक और कुश्चन करते हैं क्योंकि एसी से मी कुश्चन आ जाते हैं आपके आपको ऐसे जब इंपीडेंस वगएरा फेजर दिखते ना आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं यह तो बहुत सिंपल सा कुश्चन डिसकस करते हैं ठीक फाइन सौर्ट सर्केट करें विद इस्पेक्ट टू ए और बी के आपको सौर्ट सर्केट करेंट निकाला सौर्ट सर्केट सबसे पहले सौर्ट कर लो ठीक है फिर देखो सारी ची अब करेंट बाहर जा रहा है ठीक है तो क्या होगा आपका यह सी यहनकी सम आप आप गोइंगेंट इकल टू इंदर आने चाहिए आपको बहुत आपने इसको लिए आए असी इंकमिंग अपकर यह वह फाइव एंगल 45 यह आपका इंग में हो गया प्लस यह आईवन करें आ अब आपके निकालना पड़ेगा इस प्रांज में जो आई है ठीक है आई यह आई वन आप खान लो कुछ भी तो इसकी वैल्यू क्या है आई प्ल्टू कैसे निकालों भी अपना यह वोल्टेज में दिया आपको टैन रूट तो एंगल 90 टीक है और रजिस्टेंस और में लिट्ट कैसे निकालेंगे एप आपने पड़ा होगा एक प्लस ज्य यह एक स्प्लस आई बावली फ़ाम का ठीक है मैगनिटूट के से निकालेगा अंडरूट बन्सिक फ्लसमान निया तो बाफ्ट और एकस भी विन होर्स इşekkür सकते सिरिट सकते हैं रॉट-मी नीकन से विए स्वन पह्ली हो जाएगा वात shines से to इसके वेल्टेज की वाल्यू आपको दिए तो आप करेंट की आई एकल टुब अपना से आपने काल होगा टिक है रूटू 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 कैंसल हो गया एंगल 90-45 कितना हो गया 45 मैंगनिटूट आपके तया है तो आई-वन की वैल्व आपको निकाले टैन अगल 45 टिक है कि अगर आपको नहीं समझ में तो आप लोग एक बार और देखें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ पढ़ते रहे हैं आप लोग अपने सपनों को जिन्दा रखें थैंक्यू